नमस्कार। आज की हमारी कविता जो है aatm parichay कविता है। पहले हम aatm parichay कविता का अर्थ समझेंगे, उसके बाद हम दिन जल्दी जल्दी ढलता है इस कविता के बारे में जानेंगे। तो शुरू करते हैं हमारी कविता। मैं जगजीवन का भार लिए फिरता हूँ। यह प्रथम पंक्ति और यह कविता लिखी है Harivansh ray Bachchan जी ने, और वह कहते हैं कि जीवन उनके लिए भार के समान है, क्योंकि दुनियादारी को एक बोझ के समान मानते हैं। फिर वो कहते हैं कि फिर भी जीवन में प्यार लिए फिरता हूँ। इतना सब होने के बावजूद भी वह कहते हैं कि मैं फिर भी जीवन में प्यार को लेकर के फिरता हूँ, घूमता हूँ। कर दिया किसी ने झंकृत जिनको छूकर, मैं सांसों के दो तार लिए फिरता हूँ। वो अपने जो सांस हैं उनको किसी स्वर की तरह मान रहे हैं जिसको किसी ने बजा करके उसमें से स्वर निकाल दिया हो। वाद्य यंत्र जिस प्रकार से होता है वैसे ही वो अपने सांसों की तुलना किसी वाद्य यंत्र से कहते हैं और कहते हैं कि मेरी सांसों को किसी ने छू दिया है, किसी प्रिय के प्रेम ने इनको छू लिया है और इससे मैं प्रेम से तरंगित हो उठा हूँ, खुश हो गया हूँ और मैं उसी प्रेम के कारण आजकल खोया खोया सा जी रहा हूँ। यहाँ पर किसी की बात करते हैं तो यहाँ किसी में उनके प्रिय जो हैं उसका यहाँ पर प्रतीक है। यह प्रिय जो है उनकी प्रेमिका भी हो सकती है या कोई मित्र भी हो सकता है या फिर वो परमात्मा भी हो सकते हैं। इसका उन्होंने स्पष्ट कोई भी यहाँ पर स्पष्टीकरण नहीं दिया है। भाव सौंदर्य की यदि बात करें, कविता के भाव सौंदर्य की बात करें तो कविता का भाव सौंदर्य ये कहता है कि कवि निजी प्रेम को अपने खुले शब्दों में बता रहा है। वह अपने प्यार को स्वीकार करता है और कोई भी कुंठा उसमें नहीं है, किसी प्रकार की मनाही या निषेध नहीं है। और साथ ही इस कविता में श्रृंगार रस की अभिव्यक्ति है। श्रृंगार रस यानी कि यहाँ पर वो अपने प्रेम की खुल करके अभिव्यक्ति कर रहा है। यहाँ पर Harivansh ray ji Bachchan जो हैं श्रृंगार रस की अभिव्यक्ति कर रहे हैं। यह है इसका भाव सौंदर्य। शिल्प सौंदर्य में क्या आता है कि गीत की भाषा श्रृंगार जैसे विषय के अनुसार है और इसमें मस्ती, मादकता और कोमलता है। जहाँ पर बात आ जाएगी शिल्प सौंदर्य की तो उसमें भाषा का प्रभाव बताना होता है और ये बताना होता है कि कौन से रस का प्रयोग हुआ है।
और किस प्रकार की भाषा का या किस अलंकार का कवि ने प्रयोग किया है। तो इसमें सांसों के तार में रूपक अलंकार है, क्योंकि कवि का जीवन मानो कोई वाद्य यंत्र बन गया हो, इसलिए इसकी तुलना किससे की गई है? सांसों के तार की तुलना की गई है, इसलिए इसमें रूपक अलंकार है। तो जब हम शिल्प सौंदर्य की बात करेंगे तो उसमें हम भाषा की बात करेंगे, और भाव सौंदर्य की बात करेंगे तो कविता किस भावना से लिखी गई है यह बताना होता है। दूसरे स्टैंजा में कवि कहता है कि मैं स्नेह का पान किया करता हूँ, मैं कभी न जग का ध्यान किया करता हूँ। वो कहते हैं कि जब मैं प्रेम में डूब जाता हूँ तो मैं कभी भी संसार की परवाह नहीं करता हूँ। जग पूछ रहा उनको जो जग की गाते, मैं अपने मन का गान किया करता हूँ। वे कहते हैं कि जग तो सिर्फ उनको पूछता है, उनको भाव देता है जो जग के बारे में ही कुछ कुछ बातें लिखते रहते हैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं हूँ। मैं संसार के बारे में कोई भी बात नहीं करता हूँ। मैं तो बस जो मेरे दिल में आता है, मेरे मन के जो भाव हैं, उन्हें ही बताता रहता हूँ। स्नेह सुरा का यहाँ पर क्या मतलब है? स्नेह सुरा का यहाँ पर मतलब है प्रेम का दीवानापन। वो कहते हैं कि मैं तो उसी को बस पी करके मस्त रहता हूँ, प्रेम की मादकता में ही मस्त रहता हूँ, संसार से मुझे कोई मतलब या तात्पर्य नहीं है। फिर कहते हैं कि मैं निज उर के उद्गार लिए फिरता हूँ, मैं तो अपने मन में जो मेरे उद्गार हैं, भाव हैं, वही हैं बस मेरे पास। मैं निज उर के उपहार लिए फिरता हूँ, वही बस मेरे पास देने के लिए है जो मेरे मन में है। है यह अपूर्ण संसार न मुझको भाता, यह संसार जो है पूरा नहीं है और मुझे यह अच्छा नहीं लगता है क्योंकि इसमें प्रेम है ही नहीं। इसीलिए मैं सपनों का संसार लिए फिरता हूँ, यानी मुझे प्रेम के सपने आते हैं और मैं तो प्रेम के स्वप्नों में ही विचरता रहता हूँ, यानी उन्हीं में हमेशा अपने आप को बनाए रखता हूँ। मैं हमेशा सपनों में खोया रहता हूँ और ये जो सपने हैं संसार के, वो मैं हमेशा मेरे साथ रहते हैं। लिए फिरता हूँ यानी हमेशा ये मेरे साथ रहते हैं। मैं जला हृदय में अग्नि दाह करता हूँ। फिर वो कहता है कि मेरे हृदय में एक आग सी लगी रहती है हमेशा, और जिसमें मैं हमेशा जलता रहता हूँ, दाह करता हूँ यानी जलता रहता हूँ। सुख दुख दोनों में मग्न रहा करता हूँ और इसी वजह से मुझे ना सुख का पता चलता है ना ये मुझे दुख का पता चलता है। जग भव सागर तरने को नाव बनाए, मैं भव मौजों पर मोस्त मस्त बहा करता हूँ। कहता है कि संसार तो इस सागर से पार होने के लिए हमेशा नावों का निर्माण करता रहता है, नाव बना रहता रहता है, लेकिन मुझे तो इस संसार की जो लहरें हैं, मौजें हैं, वो इतनी अच्छी लगती हैं कि मैं तो अपनी मस्ती में मस्त रहता हूँ, भले ही सुख आ जाए या दुख आ जाए।
कवि कहता है कि मैं तो संसार के किनारे किनारे जीने का आनंद लेता हूँ, संसार में रहते हुए भी उसमें डूबता नहीं हूँ। अन्य पंक्तियों में फिर वह कहता है, मैं यौवन का उन्माद लिए फिरता हूँ, उन्मादों में अवसाद लिए फिरता हूँ। जो मुझको बाहर हंसा रुलाती भीतर, मैं हाय किसी की याद लिए फिरता हूँ। कहते हैं कि मेरे भीतर जो युवापन का पागलपन है वो हमेशा मेरे साथ रहता है, मैं हमेशा उसे साथ लेकर के फिरता हूँ। उन्माद यानी पागलपन। और यही कारण है कि मैं हमेशा दीवानों की तरह जीता रहता हूँ, इस निराशा में हमेशा चलता जाता हूँ, चलता जाता हूँ। बाहर से मैं हंसता हुआ दिखाई देता हूँ, लेकिन मेरे भीतर मुझे मेरी प्रिया की याद रुलाती रहती है। यानी कि मैं किसी की यादों में खोया रहता हूँ और उसके कारण भीतर से मैं रोता रहता हूँ। यहाँ पर कवि अपनी प्रेम की दुखी दुख है, जो व्यथा है, उसे बता रहा है और तभी वह यादों में रोता हुआ दिखाई देता है। फिर वह कहता है, कर यत्न मिटे सब सत्य किसी ने नहीं जाना, नादान वही है हाय जहाँ पर दाना। फिर मूढ़ न क्या जग जो इस पर भी सीखे, मैं सीखा रहा हूँ सीखा ज्ञान भुलाना। कहता है कि इस संसार में जितने भी लोग हैं उन्होंने सच जानने की कोशिश की, लेकिन सभी लोग नादान हैं। जिसको भी संसार में जहाँ भी धन मिलने लग जाता है वहीं दाना समझकर चुगने में लगा रहता है। और यही मनुष्य की भूल है। भूल क्या है कि वह संसार के जाल में उलझ गया है। कवि कहता है कि ये चीज़ें देखकर भी क्या मैं इस संसार को मूर्ख नहीं कहूँ? यानी कि संसार जानबूझकर लोभ के चक्कर में जाल में उलझता जा रहा है और मुझे ये बात पता चल गई है। इसीलिए अभी मैं संसार का पाठ सीखने की बजाय सांसारिकता को भूलने में लगा हुआ हूँ। भाव सुंदरी की यहाँ बात करें तो पद्यांश में सांसारिकता की दौड़ से दूर रहने की सलाह दी गई है और प्रश्न शैली के कारण इसमें कविता का सौंदर्य आ गया है। आपने देखा होगा पहले लाइन में भी क्वेश्चन मार्क है और तीसरी लाइन में भी क्वेश्चन मार्क है, जो इस पर भी सीखे, यहाँ पर भी क्वेश्चन मार्क है। फिर कहता है कि मैं और और जग और कहाँ का नाता, मैं बना बना कितने जग रोज मिटाता। कि मैं तो कुछ और हूँ, जग कुछ और ही है, मेरा क्या रिश्ता है इस संसार के साथ। ऐसे तो संसार में रोज बनाता रहता हूँ अपने सपनों में और रोज ही उसे नष्ट कर देता हूँ।
जग जिस पृथ्वी पर जोड़ा करता वैभव, यानी कि लोग जिस भूमि पर रह करके भूमि भूमि धन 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 इकट्ठा करना है, इन बातों में लगे रहते हैं, मैं तो उस पृथ्वी को हमेशा हर पग पर ठुकराता रहता हूँ, यानी मुझे कोई सुख समृद्धि और धन की चाह नहीं है। कहता है मैं निज रोदन में राग लिए फिरता हूँ, शीतल वाणी में आग लिए फिरता हूँ, हो जिस पर भूपों के प्रसाद निछावर, मैं वह खंडर का भाग लिए फिरता हूँ। कि मैं तो अपना रोना जो है बस उसमें मैंने अपनी राग बना ली है, उसमें मैं प्रेम के आंसू रोता रहता हूँ और शीतल वाणी में आग लिए फिरता हूँ। मेरी वाणी देखने में कोमल लगती है, लेकिन उसमें एक आग है, मेरे भीतर एक आग है और उस पर मैं कितने भी राजाओं के महल जो हैं वो निछावर कर सकता हूँ मेरे प्रेम पर। मेरा जो प्रेम है वो इतना गहन है कि उसके सामने राजा का महल कुछ भी नहीं है और मैं अपने प्रेम को अपने मन में बसाए हुए हूँ। फिर कहता है मैं रोया इसको तुम कहते हो गाना, मैं फूट पड़ा तुम कहते छंद बनाना। क्यों कवि कहकर संसार मुझे अपनाए, मैं हूँ दुनिया का एक नया दीवाना। कहता है कि मैं तो रोता हूँ और तुम इसे गाना कहते हो, मेरे अंदर की सारी भावनाएं बाहर आ गई और तुम कहते हो कि ये छंद है। ये छंद नहीं, ये तो मेरा रोना है। मुझे क्यों कवि कहते हो, मैं तो एक दुनिया का दीवाना हूँ, यानी प्रेम में पागल व्यक्ति हूँ। तो इस तरह कवि को कवि कहलाना पसंद नहीं है, वह दीवाना कहलवाना चाहता है। कहता है कि मैं दीवानों का वेश लिए फिरता हूँ, मैं मादकता निशेष लिए फिरता हूँ, जिसको सुनकर जग झूमे झुके लहराए, मैं मस्ती का संदेश लिए फिरता हूँ। कि मैं तो संसार में प्रेम दीवाने की तरह रहता हूँ और अपनी दीवानगी से पूरे वातावरण को मैं खुशनुमा बना देता हूँ। मैं जहाँ भी जाता हूँ कविताएं सुनाता रहता हूँ और हमेशा प्रेम के गीत गाता हूँ। मेरे गीतों को सुनकर के लोग मस्ती में झूम उठते हैं, झुक जाते हैं और आनंद से लहराने लगते हैं। इस प्रकार से मैं सबको अपने प्रेम का संदेश दिया करता हूँ। यह कविता तो थी जो हमारी आत्म परिचय कविता खुद के बारे में जो कवि ने लिखा है। उसके बाद आता है दिन जल्दी जल्दी ढलता है। यह कविता मैं आपको एक अपने अन्य वीडियो में हाँ, इसका अर्थ समझाऊंगी, शिल्प सौंदर्य और भाव सौंदर्य। Thank you for watching.